आपने तो चावल की बोरियां दे दे के जो धर्म परिवर्तन कराया, जो करवा रहे हैं, उनके ऊपर भी तो प्रश्न चिन्ह लगाइए।
धीरेन्द्र शास्त्री जी ने कभी नहीं कहा कि वो भगवान है या वो क्या नाम है कोई चमत्कार करते हैं।
अपने दिमाग में सारे हिंदू ये डालें कि वो कानपुर में ऐसा क्या करने वाले हैं, कौन सी साजिश को अंजाम देने वाले हैं बाबा के खिलाफ।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।
नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं Saugandh TV. इन दिनों बागेश्वर धाम के पीठाधीश धीरेन्द्र शास्त्री लगातार चर्चा में बने हुए हैं। जिस तरीके से उन पर अंधविश्वास फैलाने का आरोप लगाया जा रहा है, उसको लेकर कुछ पक्ष ये कह रहा है कि इस आधुनिक आधुनिक समय में ऐसे अंधविश्वास पर भरोसा नहीं करना चाहिए। वहीं कुछ लोग जो हैं बागेश्वर धाम के सपोर्ट में खड़े हुए नजर आ रहे हैं। उन्हीं में से हमारे साथ हिंदू सेना के कुछ लोग मौजूद हैं, जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर क्यों लगता है आपको कि bageshwar dham sarkar का समर्थन करना चाहिए, जबकि उन पर अंधविश्वास फैलाने जैसे आरोप लग रहे हैं।
पहली बात, जब आप कभी भी देखेंगे तो बागेश्वर धाम सरकार ने कभी ये नहीं बोला कि आप मुझे पूजिए, मैं हूँ सब कुछ और मैं सब कुछ करता हूँ। वो सिर्फ जब दरबार लगाते हैं तो उस समय आपके बारे में कुछ बताते हैं। और जो रही बात जो नागपुर में जो जिसके बारे में आप लोग बात कर रहे हैं, जिस इंसिडेंट के बारे में, उसके बाद उन्होंने रायपुर में जो दरबार लगाया उसमें मीडिया के बंधु ही थे। मीडिया के बंधुओं के बीच में से एक पत्रकार को उन्होंने बुलाया, वो खुद आई, उन्होंने भीड़ में से किसी को बुलाया और आप देखेंगे कि जैसे ही पत्रकार अपने कदम बढ़ाती हैं भीड़ में जाने के लिए, वो उससे पहले अपनी कलम रोक देते हैं। उन्होंने एक पर्चे पे कुछ लिखा और भीड़ में, इतने भीड़ में वो कहीं भी गई, एक किसी आदमी को उठा के लाती हैं, एक महिला आती हैं और उनके बारे में वो जो बोलते हैं सही बोलते हैं। दूसरा, एक पत्रकार का नाम लेते हैं, उस उनके चाचा जी का नाम लेते हैं और उनके भाई के बारे में सब कुछ बताते हैं। तो वो कोई ऐसा अंधविश्वास और अंधश्रद्धा नहीं करते। आप, अगर आप कभी उनको आपने टीवी पे भी देखा हो या कभी धाम में आप गए हो तो आपने हमेशा नोटिस किया होगा वो मना करते हैं कि आप मेरी पूजा मत कीजिए, कहीं और मत जाइए। अगर आप भगवान की भी पूजा नहीं कर पा रहे हैं, अपने माता पिता की पूजा कीजिए। वो अंधश्रद्धा और नहीं फैला रहे हैं। जबकि आप पादरियों को देखेंगे जो ये कहते हैं कि हम अंधों को सही कर दे रहे हैं, जो औरतें प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही वो सही हो जा रही है, हम कैंसर को सही कर दे रहे हैं, उनके ऊपर तो आपने ऐसे केस नहीं किए। जो मौलवी हैं उनके ऊपर तो आपने ऐसे केस नहीं किए। ये सिर्फ हिंदू बाबाओं को ही टारगेट पे कैसे लिया जा रहा है? सिर्फ सनातन में जो आदमी कार्य करे उसी को आपने टारगेट पे लिया है। अभी 25 दिसंबर को बाबा ने 250 से अधिक लोगों का घर वापसी कराई, आपने इसलिए उन्हें टारगेट पे ले लिया। जो आपने तो चावल की बोरियां दे दे के जो धर्म परिवर्तन कराया, जो करवा रहे हैं, उनके ऊपर भी तो प्रश्न चिन्ह लगाइए। आप तो सिर्फ एक ही धर्म के लोगों के ऊपर प्रश्न चिन्ह लगाए जा रहे हैं। एक बहुसंख्यक समाज जो बिल्कुल शांति से रहता है, जो यह भी नहीं मांग करता। आपने ये पूरे विश्व में पहली बार कहीं होगा, अल्पसंख्यक हमेशा ये मांग करते हैं कि हमें सामान कानून दे दो, यहाँ बहुसंख्यक समाज आपसे ये मांग कर रहा है कि हमें समान कानून चाहिए, क्योंकि अगर आप मुसलमानों के विरुद्ध में बोलते हैं तो आपको डर होता है कि आप कल को पता नहीं घर से भी निकल पाए या नहीं निकल पाए।
हम्म।
और हिंदुओं के आप गाली दे देते हैं, आप भगवान राम को गाली दे देते हैं, आप उनके अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह उठा देते हैं और आप फिर भी जीवित हैं और आपको हिंदू कुछ नहीं बोलता। हिंदू कहता है चलो कोई बात नहीं, माफ कर दिया, गलती हो जाती है। और इसीलिए आपने एक सॉफ्ट टारगेट चुन लिया है कि अब कुछ भी बोल दो इनको और ये लोग तो ऐसे ही हैं, चल जाएगा काम।
हम्म। क्या लगता है आपको जब ज-, अ, जिस आधुनिक समय में हम जी रहे हैं, ऐसे में कहा जा रहा है कि अंधविश्वास की क्या जगह है? अगर दूसरा सवाल ये होगा, अगर बात आज पादरी की होती या फिर मौलाना की होती तो क्या इतना, इतनी शांति अभी तक नजर आती है आपको?
बिल्कुल नहीं जी, अगर आप किसी अन्य धर्म के खिलाफ कुछ भी बोल लेते हैं तो वो आपको टारगेट कर देते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ।
जैसा कि अभी हिजाब के ऊपर हुआ, जो कि हिजाब मतलब अ, कहीं नहीं लिखा हुआ किसी धर्म ग्रंथ में। जो आप अगर जैसे रामायण काल इतनी पुरानी धर्म ग्रंथ है और महाभारत इतनी पुरानी धर्म ग्रंथ है, वहाँ किसी का कुछ भी वर्णन नहीं है कि आपको हिजाब करना है या कोई भी चीज़ करनी है। अगर आप उसके लिए आवाज़ उठा देते हैं तो आपके लिए प्रदर्शन होने लगता है, हैदराबाद में प्रदर्शन होता है, विदेशों तक में प्रदर्शन होता है। ये बड़ी अचंभा की बात है। धीरेन्द्र शास्त्री जी ने कभी नहीं कहा कि वो भगवान है या वो क्या नाम है कोई चमत्कार करते हैं। वो हमेशा कहते हैं कि जो करते हो हनुमान जी करते हैं और प्रभु श्री राम करते हैं, और पूरे प्रभु श्री राम को पूरा हिंदू धर्म, पूरा सनातन धर्म मानता है। तो आप ही बताइए इसमें कहाँ से अंधविश्वास उन्होंने कर दिया। अच्छा समय और बुरा समय हमेशा आता रहता है, लेकिन अब कोई हिंदू धर्म का कोई भी क्या नाम है सनातनी दबने वाला नहीं है और उनके सपोर्ट में पूरा देश आज खड़ा है। अगर वो गलत होते, अगर अंधविश्वास फैला रहे होते तो इतना समर्थन उनको नहीं मिल रहा होता।
आपको क्या लगता है अंधविश्वास है या सच है बागेश्वर धाम सरकार?
जय श्री राम सबको।
हाँ।
तो अंधविश्वास का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। जब सबने अपने आप सबने अपनी आंखों से देख लिया होगा, आ, कम से कम 20 नेशनल टीवी चैनल थे और रायपुर में उन्होंने खुला चैलेंज दिया था कि आ जाओ, मैं एक्सेप्ट करता हूँ आपका चैनल, लेकिन वो उनको कानपुर में बुला रहे हैं। कानपुर में ऐसा क्या करने वाले हैं बाबा के साथ? पहले तो ये अपने दिमाग में सारे हिंदू ये डालें कि वो कानपुर में ऐसा क्या करने वाले हैं, कौन सी साजिश को अंजाम देने वाले हैं बाबा के खिलाफ। जो कमरे में बिठाएंगे, अकेला बिठाएंगे और उनको 10 बंदे दिया जाएंगे। चलो ठीक है भाई, बाबा ने रायपुर में खुला चैलेंज दिया कि आओ मेरे पास आओ, मैं बताऊंगा, जिसके बारे में अगर गलत निकले तो भाई मेरे ऊपर बोल देना कि मैं गद्दी छोड़ दूंगा अपनी। उन्होंने ये तक बोल दिया कि मैं बैठूंगा ही नहीं। और उन्होंने अभी आ, क्या नाम था, एबीपी न्यूज़ वालों चैनल के जो तिवारी जी हैं उनको बुलाया। उनको बुलाने के बाद उनका पिता आ, चाचा जी का नाम बताया, उनके भाई का नाम बताया, उनका घर का बताया कि, कि 2 दिन पहले उनका घर जो बना था उन्होंने खुद ने एक्सेप्ट किया कि हाँ 2 दिन पहले घर प्रवेश हुआ। दूसरी चीज़ उनकी जो भतीजी थी उनका नाम बताया और उनकी कुछ पर्सनल लाइफ की चीज़ें थी जो आ, पूरे न्यूज़ चैनल में नहीं खोलने वाला चाहिए, जैसे कि बाबा पहले कर देते थे कि कि लेडीज़ है कुछ भी है, अगर वो उनके जैसे बोलती थी कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन उनको फिर वो बता देते तो फिर वो कहती थी हाँ हाँ हाँ, मान जाती थी। क्यों मानती थी वो? क्योंकि वो गलत थी तो इसलिए मानती थी। लेकिन वो वहाँ तो कुछ सब हाँ बोलेगी, लेकिन बाद में जाने के बाद में दूसरे न्यूज़ चैनल के सामने चिल्लाएगी नहीं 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 ऐसा नहीं था, बाबा ने मेरे साथ ये कर दिया, बाबा ने मेरे साथ वो कर दिया, झूठ बोल दिया, ऐसा कुछ नहीं था। ये गलत बात है, हिंदू ही तोड़ने में लगे हुए हैं बाबा को।
तो मैं पूरा खुला समर्थन करता हूँ बागेश्वर धाम को, और मैं सभी हिंदुओं से जितने भी सनातनी हैं सबसे ये कहना चाहूँगा, जो सो रहा है वो जग जाए और वो धीरेन्द्र शास्त्री जी को समर्थन करे, और बाकी तो पूरा देश समर्थन कर ही रहा है जी।
हम्म, तो चलिए, ये थे हमारे साथ हिंदू सेना के कुछ लोग जुड़े हुए जिन्होंने अपनी अपनी राय रखी। जिस तरीके से इन दिनों धीरेन्द्र शास्त्री चर्चा में बने हुए हैं, उसको लेकर इन्होंने साफ कर दिया कि हिंदू समाज को उनके समर्थन में साथ आना चाहिए, क्योंकि वो एक बेहतर काम कर रहे हैं और अंधविश्वास नहीं फैला रहे हैं। अब इस मामले पर और क्या-क्या नई बातें निकल कर सामने आती हैं, ये देखना काफी अहम होगा। आप बने रहिए तब तक के लिए Saugandh TV के साथ। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।